नमस्कार, जय हिंद। All Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। आपको हमारे चैनल पर रोज दो वीडियो मिलते हैं, सुबह छः बजे, शाम को छः बजे। जिसको दोनों वीडियो देखना है वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। gk gs के भारत के सभी एग्जाम में पिछले 30 साल से बार बार रिपीट हो रहे हैं 100 gk gs का ये पेपर है। और दोस्तों आपको बता दूं कि आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनमें ये क्वेश्चन भी बार बार आए हैं और आगे भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। तो यदि आपको बिल्कुल तैयारी करनी, जॉब चाहिए तो इन क्वेश्चन को रट लेना। हमारे चैनल पर कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन कराए जाते हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। करते हैं सुपर फास्ट इस वीडियो को स्टार्ट। पहला क्वेश्चन है 1909 के मार्ले मिंटो सुधार ये किस लिए विख्यात है? तो 1909 का मार्ले मिंटो सुधार ये पृथक निर्वाचन मंडल के लिए विख्यात है। ऑप्शन नंबर ए पृथक निर्वाचन मंडल प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। वह उपकरण जो विद्युत धारा के ताप प्रभाव सिद्धांत पर कार्य करता है कौन सा है? तो विद्युत धारा के ताप प्रभाव सिद्धांत पर यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रिक फ्यूज काम करता है। Option number C electric fuse प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, विश्व का, विश्व की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री इनमें से कौन सी है? तो विश्व की सबसे पहली महिला अंतरिक्ष यात्री यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं Valentina Tereshkova, option number B, ये विश्व की सबसे पहली महिला अंतरिक्ष यात्री है वैलेंटीना तेरेश्कोवा। बाल दिवस इनमें से कब मनाया जाता है? तो बाल दिवस आपका मनाया जाता है 14 नवंबर को। ऑप्शन नंबर सी 14 नवंबर को बाल दिवस मनाया जाता है। नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र कहां पर स्थित है? तो नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र ये आपका इलाहाबाद में स्थित है। <clears throat> Option number D Allahabad right answer है। कोलकाता नगर की स्थापना कब हुई थी? तो कोलकाता नगर ये स्थापित किया गया था आपका 1690 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी 1690 ईस्वी में कोलकाता या कलकत्ता नगर की स्थापना हुई थी। कमेंट करके बताइए कलकत्ता किस राज्य की राजधानी है? कलकत्ता किस राज्य की राजधानी है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। काला पर्वत इनमें से कहां पर स्थित है? तो ब्लैक फॉरेस्ट या काला पर्वत हमारे पड़ोसी देश में से भूटान में काला पर्वत स्थित है। ऑप्शन नंबर डी भूटान में काला पर्वत स्थित है। अगला क्वेश्चन, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है आपकी Yamuna. Option number A Yamuna right answer हो जाएगा। अच्छा, कमेंट करके बताइए पटना के निकट, बिहार में पटना के निकट गंगा नदी में कौन सी नदी आके मिलती है? मैं आपको एक क्लू दे रहा हूं, वो नदी मध्य प्रदेश से होती हुई आती है और पटना के समीप गंगा नदी में मिलती है। वह नदी कौन सी है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए।
विश्व की सबसे प्राचीन लिखित भाषा कौन सी है? तो विश्व की सबसे लिखित जो प्राचीन भाषा है, यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं, सुमेरियन भाषा, ऑप्शन नंबर सी सुमेरियन भाषा प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। इंडिया शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो इंडिया शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था यूनानियों के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर बी यूनानियों ने किया था सबसे पहले। मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की व्यवस्था किस अधिनियम के तहत की गई थी? तो मुसलमानों के लिए पृथक से निर्वाचन की व्यवस्था 1909 अधिनियम के तहत की गई थी। ऑप्शन नंबर ए 1909 अधिनियम राइट आंसर है। 180 डिग्री देशांतर रेखा को कब अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा माना गया था? तो 180 डिग्री देशांतर रेखा को अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा यह घोषित किया गया था अठारह सौ चौरासी ईस्वी में। ऑप्शन नंबर यहां पर भी अठारह सौ चौरासी ईस्वी राइट आंसर है। दोस्तों आपके लिए हमने ये क्वेश्चन आप देख रहे हैं भारत के सभी एग्जामों में, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसमें भी पिछले 30 साल से बार बार पूछे गए gk gs के ये क्वेश्चन है और ये आगे भी आपके एग्जाम में आने के 100% चांसेस हैं। ऐसे हमने 10,000 क्वेश्चन इकट्ठे कर लिए हैं और 10,000 क्वेश्चन की पीडीएफ बना ली है और ये पीडीएफ आपको मिलेगी व्हाट्सएप पर। आप सभी को जो नए हैं पुराने सबको ये पीडीएफ व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। 10,000 क्वेश्चन है gk gs ऑब्जेक्टिव टाइप। जिसको भी ये पीडीएफ चाहिए तीन सौ रुपए की पीडीएफ है, लेकिन अभी निन्यानवे रुपए में सबको मिल जाएगी। फोन पे, गूगल पे, पेटीएम से आप पेमेंट कर सकते हो। निन्यानवे रुपए में जिसकी क्षमता है, जो सक्षम है वो खरीद सकता है। नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर लेना आप। ये नंबर आपको पूरे वीडियो भर में शो होगा। नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर लेना जिस जिसको पीडीएफ चाहिए, और जिसकी क्षमता नहीं है वो यूट्यूब से पढ़े, कोई दिक्कत नहीं, आराम से यूट्यूब से पढ़े। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे? तो सबसे पहले फील्ड मार्शल, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार रिपीट हुआ है, जनरल मानिक शॉ जी थे। Option number A general Manekshaw प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी करता है? तो जो राष्ट्रपति होता है ये आपका अनुच्छेद 1 2 3 मतलब 123 के तहत अध्यादेश जारी करता है। ऑप्शन नंबर सी 123 के तहत अध्यादेश जारी करता है राष्ट्रपति। प्रथम विश्व कप हॉकी का आयोजन कब किया गया था? तो जो हॉकी का विश्व कप है सबसे पहला वाला वो आपका 1971 ईस्वी में आयोजित किया गया था। ऑप्शन नंबर सी 1971 प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। नेहरू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो नेहरू ट्रॉफी जो है ये आपकी हॉकी से संबंधित ट्रॉफी है। ऑप्शन नंबर ए हॉकी से संबंधित ट्रॉफी है नेहरू ट्रॉफी। अच्छा, आपको एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, कमेंट करके बताइएगा। डूरंड कप, मैं जितने क्वेश्चन पूछता हूं ना बीच बीच में ये सभी एग्जाम में आ चुके हैं। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है बताइए। डूरंड कप किस खेल से संबंधित है, कमेंट बॉक्स में इस प्रश्न का आंसर दीजिएगा। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला कब हुआ था? तो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर जो हमला हुआ था ये आपका 11 सितंबर 2001 की बात है, 9/11 का हमला बोला जाता है। 9 मतलब सितंबर, नौवां महीना होता है और 11 तारीख, तो 9/11 का हमला बोला जाता है वहां पर, ठीक है। 9/11 का हमला आए तो याद रखना वर्ल्ड ट्रेड सेंटर वाला हमला है। ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना कब हुई थी? तो ऑल इंडिया रेडियो इसकी स्थापना सन 1936 ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, सन 1936 ईस्वी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका पर्यटन दिवस जो मनाया जाता है ये मनाया जाता है 27 सितंबर को। ऑप्शन नंबर सी, 27 सितंबर को पर्यटन दिवस मनाया जाता है। भारत में पहली बार आईएएस की परीक्षा कब हुई थी? तो भारत में सबसे पहली बार जो आईएएस की परीक्षा हुई थी 1950 ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन नंबर डी, 1950 ईस्वी में सबसे पहले आईएएस की परीक्षा हुई थी। प्रोफेसर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र किस राज्य में स्थित है? तो सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो है ये आपका आंध्र प्रदेश में पड़ता है। ऑप्शन नंबर सी आंध्र प्रदेश में पड़ता है, राइट आंसर है। कल्पना चावला की मृत्यु इनमें से कौन से सन में हुई थी? तो कल्पना चावला जी की जो मृत्यु हुई थी ये आपकी 2003 ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन नंबर बी 2003 ईस्वी में कल्पना चावला जी की मृत्यु हुई थी। उड़ीसा राज्य बिहार से कब अलग हुआ? तो जो उड़ीसा राज्य है ये बिहार से सन 1936 ईस्वी में अलग हुआ था। ऑप्शन नंबर ए सन 1936 ईस्वी राइट आंसर हो जाएगा। बौद्ध धर्म की स्थापना कब हुई थी? तो जो बौद्ध धर्म था उसकी स्थापना छठवीं शताब्दी में, छठी शताब्दी में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी छठी शताब्दी में बौद्ध धर्म की स्थापना हुई थी। इस्लाम धर्म की स्थापना किस सदी में हुई थी? तो इस्लाम धर्म, इस्लाम धर्म आया था आपका सातवीं शताब्दी में। ऑप्शन नंबर सी सातवीं शताब्दी राइट आंसर है। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है इनमें से? तो विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप यहां पर जो आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं अरब प्रायद्वीप, ये विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, सूचना के अधिकार का प्रयोग सबसे पहले सर्वप्रथम किस राज्य में किया गया? तो सूचना का अधिकार आरटीआई एक्ट, अच्छा ये लागू कब हुआ आपको पता है? मैं बता देता हूं, चलिए सबसे पहले देखिए राजस्थान में सबसे पहले लागू जो है इसका यूज किया गया, प्रयोग किया गया, और 2005 में ये आरटीआई एक्ट 2005 में लागू हुआ, याद रखना, ठीक है। आरटीआई सूचना का अधिकार, राइट टू इंफॉर्मेशन 2005 में लागू हुआ। पंचायती राज लागू करने की सिफारिश किस पंचवर्षीय योजना के तहत हुई? तो पंचायती राज लागू करने की सिफारिश ये दूसरी पंचवर्षीय योजना के तहत हुई थी। ऑप्शन नंबर बी दूसरी पंचवर्षीय योजना राइट आंसर है। लोकसभा को किस क्षेत्र, किस लोकसभा को किस अनुच्छेद के तहत भंग किया जा सकता है? तो लोकसभा को राइट आंसर हो जाएगा आपका अनुच्छेद 85 के अंतर्गत भंग किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर डी अनुच्छेद 85। पूरे भारत को कितने क्षेत्रीय प्रदेशों में बांटा गया है? तो जो पूरे भारत है हमारा तो राइट आंसर हो जाएगा पूरे भारत को पाँच क्षेत्रीय प्रदेशों में बांटा गया है। क्या क्या है? तो उत्तर, मध्य, पूर्वी, पश्चिमी और दक्षिण। मतलब पूर्वी, पश्चिमी, दक्षिणी और मध्य, ये पाँच प्रदेशों में बांटा गया है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। भारत में एसटीडी की सेवा कब आरंभ हुई थी? तो भारत में जो एसटीडी की सेवा थी ये 1960 में आरंभ हुई थी, 1960 ईस्वी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर है। शिवाजी को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो शिवाजी को जो राजा की उपाधि दी गई थी औरंगजेब ने शिवाजी को राजा की उपाधि दी थी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है। भारत का सबसे पुराने निवासी किसे माना जाता है? तो भारत के सबसे पुराने निवासी नेग्रिटो को माना जाता है। ऑप्शन नंबर ए नेग्रिटो, ये भारत के सबसे पुराने निवासी माने जाते हैं। कुंडा जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो कुंडा जल परियोजना परियोजना ये आपकी तमिलनाडु राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर भी तमिलनाडु राज्य राइट आंसर है। पहली बार प्रस्तावना में संशोधन किस संविधान संशोधन के द्वारा किया गया था? तो सबसे पहले जो प्रस्तावना में संशोधन हुआ था, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा बयालीसवें संविधान संशोधन में प्रस्तावना में संशोधन किया गया था और तीन शब्द जोड़े गए थे। तीनों शब्द किसको याद है कमेंट करके बताओ। और आपको एक चीज और बताना चाहूंगा कि अभी तक प्रस्तावना में केवल एक बार संशोधन हुआ है। कितनी बार हुआ है? अभी तक केवल एक बार प्रस्तावना में संशोधन हुआ है, याद रखना। सूर्य तथा पृथ्वी के बीच न्यूनतम दूरी किस दिन होती है? तो सूर्य और पृथ्वी के बीच की सबसे न्यूनतम दूरी ये आपका तीन जनवरी को होती है। ऑप्शन नंबर डी, तीन जनवरी को सबसे न्यूनतम दूरी होगी। सूर्य तथा पृथ्वी के बीच अधिकतम दूरी कब होगी? तो सबसे अधिकतम दूरी होगी चार जुलाई को। ऑप्शन नंबर बी, चार जुलाई को सबसे अधिकतम दूरी होगी। एरियाना किस देश की वायुसेना है? तो एरियाना नामक वायुसेना ये अफगानिस्तान की वायुसेना है। Option number A Afghanistan right answer है। यूनिसेफ दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो यूनिसेफ दिवस ये आपका 11 दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी 11 दिसंबर राइट आंसर है। प्रधान मध्याह्न रेखा कहां से गुजरती है? तो प्राइम मेरिडियन रेखा या प्रधान मध्याह्न रेखा ये आपकी इंग्लैंड से गुजरती है। ग्रीनविच सुना है आपने, इंग्लैंड। ऑप्शन नंबर यहां पर भी राइट आंसर हो जाएगा। पश्चिमी घाट पर्वत का दूसरा नाम क्या है? तो जो पश्चिमी घाट पर्वत है उसको सह्याद्री पर्वतमाला भी बोला जाता है, सह्याद्री पर्वत श्रृंखला। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। और पूर्वी को कोरोमंडल तट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कोरोमंडल तट, जो आपका तमिलनाडु का एरिया है कोरोमंडल तट कहलाता है। सर्वप्रथम सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना कब हुई थी? सबसे पहले सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना यह हुई थी आपकी अठारह सौ चौवन ईस्वी में, आजादी के बहुत पहले, अठारह सौ चौवन ईस्वी। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर हो जाएगा। डच कहां के निवासी थे? तो जो डच थे ये आपके हॉलैंड के निवासी थे। ऑप्शन नंबर ए, डच जो थे ये हॉलैंड के निवासी थे। राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार ये कहां पर स्थित है? तो राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार ये आपका पुणे में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी पुणे में स्थित है राष्ट्रीय फिल्म अभिलेखागार। सुमात्रा द्वीप कहां पर स्थित है? तो सुमात्रा द्वीप जो है ये आपका इंडोनेशिया में पड़ता है। ऑप्शन नंबर सी, इंडोनेशिया में आपका सुमात्रा द्वीप पड़ता है।
इंटरनल इंडिया, इसके लेखक कौन है? तो इंटरनल इंडिया, इसके लेखक आपके इंदिरा गांधी जी हैं, option number A. Indira Gandhi ji internal India के लेखक हैं। सर्वाधिक प्रोटीन इनमें से किसमें पाया जाता है? तो सर्वाधिक प्रोटीन आपका सोयाबीन में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी सोयाबीन में। यहां पर जो ऑप्शन दिए गए हैं सोयाबीन में सर्वाधिक प्रोटीन पाया जाता है। जल स्वराज्य परियोजना किस राज्य में चलाई जा रही है? <clears throat> तो जल स्वराज्य परियोजना ये महाराष्ट्र राज्य में चलाई जा रही है, ऑप्शन नंबर ए महाराष्ट्र राज्य राइट आंसर है। भारत में रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य इनमें से कौन सा है? तो भारत के अंदर रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है आपका Kerala, option number B, Kerala में रबड़ सबसे ज्यादा होता है, याद रखना। संगमरमर इनमें से कैसी चट्टान है? तो जो संगमरमर है आपकी, ये आपकी रूपांतरित चट्टान का उदाहरण है, ऑप्शन नंबर सी रूपांतरित चट्टान का उदाहरण है संगमरमर। महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी कब घोषित किया गया था? तो महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी, राइट आंसर हो जाएगा 1800, यहां पर थोड़ा आ, सही कर लीजिए, गलत लिखा हुआ है, अठारह में घोषित किया गया था। संतावन की क्रांति हुई थी, अठारह में घोषित किया गया था। मैं सही कर देता हूं, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा अठारह ठीक है, याद रखना अठारह की जो क्रांति घोषित हुई थी तब तक ईस्ट इंडिया कंपनी भारत को चलाती थी, उसके बाद सीधे भारत का शासन ब्रिटिश क्राउन के अंतर्गत चला गया। ब्रिटिश क्राउन मतलब ब्रिटिश की महारानी के अंतर्गत चला गया। कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता खत्म हो जाती है? तो यदि आप लगातार करीब सात वर्ष बाहर रहेंगे तो आपकी नागरिकता खत्म हो सकती है। ऑप्शन नंबर यहां पर भी सात वर्ष का रूल है। भारत रत्न सम्मान देने की शुरुआत कब से स्टार्ट हुई थी? तो भारत रत्न जो है हमारे देश का सबसे बड़ा सम्मान है, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी से इसकी स्टार्टिंग हुई थी। Option number C right answer है। एक्यूपंचर सबसे अधिक कहां प्रचलित है? तो एक्यूपंचर ये आपकी चीन की पद्धति सबसे ज्यादा चीन में प्रचलित है। ऑप्शन नंबर सी चीन प्रश्न के लिए राइट आंसर है। हाब ए शर्ब कर किस पर लगाया जाता है? तो हाब ए शर्ब कर ये सिंचाई पर लगाया जाने वाला कर है। ऑप्शन नंबर सी सिंचाई पर लगाया जाने वाला कर। ग्रीनलैंड किसके अधिकार क्षेत्र में है? तो जो ग्रीनलैंड है ये डेनमार्क के अधिकार क्षेत्र में है। Option number A Denmark right answer है। अरब सागर में गिरने वाली देश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो अरब सागर में गिरने वाली देश की सबसे बड़ी नदी तो अरब सागर में नर्मदा नदी गिरती है, ठीक है, याद रखना। और कमेंट करके बताओ गंगा नदी ये कहां पर गिरती है? गंगा नदी किस जगह पर जाके गिरती है, कमेंट करके बताइए, ठीक है। अरब सागर में नर्मदा सबसे बड़ी हो जाएगी और गंगा वैसे भारत की, भारत में बहने वाली भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा नदी। गंगा का उल्लेख किस वेद में, में मात्र एक बार किया गया है? तो गंगा का उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है मात्र एक बार। ऑप्शन नंबर ए ऋग्वेद में गंगा का उल्लेख मात्र एक बार किया गया है। भारत छोड़ो आंदोलन के समय कांग्रेस के अध्यक्ष इनमें से कौन थे? तो जो भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था कांग्रेस के अध्यक्ष थे आपके मौलाना अब्दुल कलाम आजाद जी। ऑप्शन नंबर यहां पर सी राइट आंसर है।
आत्मसम्मान आंदोलन के जनक कौन है? तो आत्मसम्मान आंदोलन के जनक है आपके Ramaswamy Naicker ji. Option number B Ramaswamy Naicker ji right answer है। पिंडारियों के उन्मूलन का श्रेय किन्हें दिया जाता है? तो पिंडारियों के उन्मूलन का श्रेय दिया जाता है आपका लॉर्ड हेस्टिंग को। Option number A Lord Hastings right answer है। भक्ति आंदोलन के जन्मदाता कौन थे? तो भक्ति आंदोलन जो हुआ था उसके जन्मदाता आपके माना जाते हैं Ramanujacharya ji. Option number B Ramanujacharya ji को भक्ति आंदोलन का जनक माना जाता है। भारत की सीमा सबसे ज्यादा किस देश से लगी है? तो भारत की सीमा सबसे ज्यादा राइट आंसर हो जाएगा यदि क्षेत्र, क्षेत्र वाइज देखें बांग्लादेश से हमारी सीमा, स्थलीय सीमा सबसे ज्यादा लगी है, ऑप्शन नंबर डी। निकोबार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो निकोबार की सबसे ऊंची चोटी है आपकी Mount Dhuliar, option number C Mount Dhuliar याद रखना, ये निकोबार की सबसे ऊंची चोटी है। मदुरई किस नदी के किनारे स्थित है? तो मदुरई जो है ये आपका बेगई नदी के किनारे स्थित है, ऑप्शन नंबर ए बेगई नदी के किनारे मदुरई जो है स्थित है। भारत में काली मिर्च की खेती सबसे ज्यादा कहां पर होती है? तो काली मिर्च की सबसे ज्यादा खेती होती है आपकी केरल में, ऑप्शन नंबर डी केरल में काली मिर्च की सबसे ज्यादा खेती होती है। भारत में लाल मिर्च की खेती सबसे अधिक कहां पर होती है? तो लाल मिर्च की सबसे ज्यादा खेती होती है आंध्र प्रदेश में, ऑप्शन नंबर सी आंध्र प्रदेश में लाल मिर्च की सबसे ज्यादा खेती होती है। कमेंट करके बताओ चंदन के पेड़ सबसे ज्यादा कहां पाए जाते हैं? चंदन की खेती समझ लो, चंदन के वृक्ष सबसे ज्यादा किस राज्य में है, कहां पर इसका ज्यादातर जो है खेती की जाती है चंदन के वृक्ष की या लगाए जाते हैं। दुलहस्ती परियोजना भारत के किस राज्य में पड़ता है? तो दुलहस्ती जो परियोजना है ये जम्मू कश्मीर में है, ऑप्शन नंबर ए जम्मू कश्मीर में दुलहस्ती परियोजना है। राष्ट्रीय एटलस तथा विषयक मानचित्र संगठन ये कहां पर है? तो राष्ट्रीय एटलस और विषयक मानचित्र संगठन ये आपका कोलकाता में है, ऑप्शन नंबर सी कोलकाता प्रश्न के लिए राइट आंसर है। भारत में वन महोत्सव कब से प्रारंभ हुआ? तो भारत के अंदर वन महोत्सव सन उन्नीस सौ बावन से स्टार्ट हुआ है, ऑप्शन नंबर सी सन उन्नीस सौ बावन राइट आंसर है। दस लाख हाथियों की भूमि के उपनाम से इनमें से किसे जाना जाता है? तो दस लाख हाथियों की भूमि लाओस को इस नाम से जाना जाता है, ऑप्शन नंबर यहां पर ए लाओस राइट आंसर है। वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक ये किसने लिखी है? तो वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक ये आपकी एडम स्मिथ ने लिखी है, ऑप्शन नंबर यहां पर भी एडम स्मिथ राइट आंसर है। सौर मंडल की खोज किसने की थी? तो सौर मंडल की खोजकर्ता आपकी कॉपरनिकस हैं, ऑप्शन नंबर सी कॉपरनिकस के द्वारा सौर मंडल की खोज की गई थी। ग्रहों के गति का नियम इसमें से इनमें से किसने प्रतिपादित किया था? तो गति के नियम से संबंधित है आपके केपलर, ऑप्शन नंबर ए गति के नियम से केपलर संबंधित हैं। सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी ये कहां पर स्थित है? तो सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी ये आपका चंद्रमा पर स्थित है, ऑप्शन नंबर सी चंद्रमा राइट आंसर है। चीन का मैनचेस्टर इनमें से किसको कहा जाता है? तो चीन का मैनचेस्टर आपका शंघाई को कहा जाता है, option number D Shanghai right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए।
भारत की आकृति कैसी है? तो जो भारत है आपका, यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं, चतुष्कोणीय आकृति है भारत की। ऑप्शन नंबर ए, चतुष्कोणीय आकृति है भारत की। नेशनल वुड फॉसिल पार्क कहाँ पर स्थित है? तो नेशनल वुड फॉसिल पार्क ये आपका जैसलमेर में पड़ता है। ऑप्शन नंबर बी, जैसलमेर में नेशनल वुड फॉसिल पार्क पड़ता है। जैसलमेर किस राज्य में पड़ता है? कमेंट करके बताइए, महाराष्ट्र या राजस्थान? जैसलमेर कहाँ पर पड़ता है, महाराष्ट्र या राजस्थान? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर दीजिए। महापद्मनंद को क्या कहा जाता था? तो Mahapadmananda Ugrasen, option number C, Ugrasen प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। सुदर्शन झील का पुनरुद्धार किसने कराया था? तो सुदर्शन झील का पुनरुद्धार ये स्कंदगुप्त ने कराया था। ऑप्शन नंबर सी स्कंदगुप्त प्रश्न के लिए राइट आंसर है। अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो अभिलेखों का अध्ययन आपका इपिग्राफी कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए इपिग्राफी ये अभिलेखों का अध्ययन कहलाता है। विश्व का पहला विश्व का पहला विद्यालय तक्षशिला ये कब स्थापित किया गया था? तो तक्षशिला विश्वविद्यालय ये विश्व का पहला विद्यालय है, 700 ईसा पूर्व स्थापित किया गया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी राइट आंसर है। इंडिया गेट के मध्य अमर जवान ज्योति कब से जल रही है? तो इंडिया गेट के मध्य अमर जवान ज्योति 1971 में इसको स्थापित किया गया था। ऑप्शन नंबर सी 1971 राइट आंसर है। भारत का प्रथम समाचार पत्र का प्रकाशन कब हुआ था? तो भारत में सबसे पहला समाचार पत्र जो प्रकाशित किया गया था 1780 ईस्वी में सबसे पहला समाचार पत्र प्रकाशित किया गया था। किस अभिनेत्री को वीनस की मूर्ति के नाम से जाना जाता है? तो वीनस की मूर्ति अभिनेत्री मधुबाला को नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी मधुबाला को वीनस की मूर्ति कहा जाता है। भारत तथा चीन के बीच पंचशील समझौता पर हस्ताक्षर कब हुआ? तो भारत और चीन के बीच पंचशील समझौते पर 29 अप्रैल सन उन्नीस सौ चौवन को हस्ताक्षर हुआ था। ऑप्शन नंबर बी 29 अप्रैल सन उन्नीस सौ चौवन राइट आंसर है। एशियन डेवलपमेंट बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक इसकी स्थापना 1966 ईस्वी में की गई थी। ऑप्शन नंबर डी 1966 ईस्वी राइट आंसर है। डीएनए जांच केंद्र कहां पर है? तो डीएनए जांच केंद्र ये आपका हैदराबाद में स्थित है। Option number C Hyderabad right answer है। लंदन में स्थित इंडिया हाउस की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो लंदन में आपका इंडिया हाउस स्थापित किया गया है और ये इसकी स्थापना 1905 ईस्वी में हुई थी। आपसे कोई पूछे इंडिया हाउस कहाँ है तो बोल देना इंडिया में नहीं, इंडिया में नहीं, लंदन में है इंडिया हाउस। अगला क्वेश्चन देखिए, लव म्यूजियम किस देश में स्थित है? तो लव म्यूजियम ये आपका फ्रांस में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी फ्रांस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। यूनिसेफ दिवस कब मनाया जाता है? तो यूनिसेफ दिवस आपका 11 दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए 11 दिसंबर राइट आंसर है।
द इनसाइडर पुस्तक के लेखक इनमें से कौन है? तो द इनसाइडर पुस्तक जो लिखी गई है ये पीवी नरसिम्हा राव जी के द्वारा लिखी गई है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, पीवी नरसिम्हा राव जी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। चोल शासकों की भाषा क्या थी? तो जो चोल शासक थे उनकी भाषा थी आपकी तमिल भाषा। ऑप्शन नंबर डी, तमिल भाषा थी चोल शासकों की भाषा। लोवर संग्रहालय ये कहां पर स्थित है? तो लोवर संग्रहालय ये आपका पेरिस में स्थित है। Option number A Paris right answer है। क्लोरोफिल के केंद्र में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो क्लोरोफिल के केंद्र में मैग्नीशियम पाया जाता है। ऑप्शन नंबर यहां पर सी, मैग्नीशियम प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत में औद्योगिक नीति का प्रस्ताव सबसे पहली बार कब पारित किया गया था? तो औद्योगिक नीति का प्रस्ताव, इस प्रश्न का आंसर आप कमेंट करके बताओगे। औद्योगिक नीति का प्रस्ताव सबसे पहली बार कब पारित किया गया था स्वतंत्रता के बाद, कमेंट करके बताइए। आयरन पाइराइट्स का रासायनिक सूत्र क्या होता है? अच्छा, इस क्वेश्चन का इसको आंसर नहीं पता, कमेंट में बता देना कि सर आंसर नहीं पता मुझे, मैं कमेंट कर दूंगा, ठीक है। बोल देना सर औद्योगिक नीति वाला आंसर नहीं पता, मैं कमेंट करके बता दूंगा आपको। आयरन पाइराइट्स का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो आयरन पाइराइट्स जो होता है इसका रासायनिक सूत्र होता है F E S two. Option number यहां पर C, F E S two right answer है। भारत में पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कब खोला गया था? तो भारत में सबसे पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक ये 2 अक्टूबर 1975 को खोला गया था। और ये रहा आपका आज का आखिरी क्वेश्चन कि नीलकंठ महादेव मंदिर ऋषिकेश किस राज्य में स्थित है? तो नीलकंठ महादेव मंदिर ऋषिकेश ये आपका उत्तराखंड में पड़ता है, ऑप्शन नंबर डी। आपके लिए एक सरप्राइज क्वेश्चन है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि भूगोल में द्वैतवाद का सिद्धांत किस शताब्दी में हुआ था? भूगोल के अंदर द्वैतवाद का सिद्धांत ये किस शताब्दी में हुआ था? इस प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दीजिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। कौन कौन पहली बार आया मुझे कमेंट करके बताओ, किस किस ने पूरा वीडियो देखा ये भी कमेंट करना। यदि आपने पूरा वीडियो देखा कमेंट करके बताओ कि सर मैंने पूरा वीडियो देखा, और जो पहली बार आए हैं वो भी कमेंट करिए। साथ ही साथ जिसको पीडीएफ चाहिए निन्यानवे रुपए में दस हजार gk gs के mcq, नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर आप बात कर सकते हो, वहां से आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हो। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।